सिरियल अनुपमा में फाइनली वो पल आ चुका है जिसका आप सब को बेसबर से इंतजार था और अब फाइनली हमें अनुझ और अनुपमा की लव स्टोरी देखने को मिलने वाली है और जब कावया अनुझ के पास जौब मागने के लिए जाती है तो अनुझ उसे जौब दे देता है वो अनुपमा से गुस्से में कहने वाला है कि अनुपमा अनुश कपारिया को अपने इसारों पे नचाती है ये सब सुनने के बाद काबिया वनराज पर बहुत गुस्सा हो जाएगी और उसे कहेगी कि तुम्हें किसी डॉक्टर को दिखाना चाहिए ये सुनकर वनराज बहुत ज़्यदा गुस्सा हो जाता है और एक छोटे से पॉट को उठा के फेक दिता है जिस बज़से उसके हाथों से खून निकलने लग जाता है जब अनुपमा उसके हाथों को देखने जाती है तो वो अनुपमा को भी धका दे दिता है इसके बाद हम पाकी को देखते हैं जो रोते हुए वहाँ पे आती है वो कहती है कि माँ आप तो तलाक लेकर अलग हो जाती है लकिन हम बच्चे क्या करें हम बच्चे अपने माँ आपको कहने संभालें ये सुनकर अनुपमा और वनराज सूचने लग जाते हैं आप सब को क्या लगता है क्या पाकी के बातों का असर बनराज पे होगा क्या बनराज सुधर जाएगा या फिर हूँ ऐसे ही रहने बाला है आप सब को क्या लगता है हमें कमेंट करके जरूर बताईएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके विल आइकन को जरूर प्रेस कर लिजेगा ताकि आने वाली खड़ेक वीडियो को नोट्रिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले तो मिल